अब तक आपने देखा गौरी नवरात्री के पाँचवे दिन सकंदा माता की पूजा अर्चना करती है और गौरी शिव को उसकी चौथी परिक्षा बताती है जिसमें उसे माता की पूजा और प्रसाद की व्यवस्था देखनी है वहीं कमला उसके हर काम में बाधा डालने और खराब करने की कोशिश करती है अभी मन्यूग गौरी को बताता है कि जल्दी उसकी डांस एकेडमी शुरू हो जाएगी दूसरी तरफ शिव कमला की हर चाल को नाकाम्याब कर देता है और अपनी इस परिक्षा में सफल होता है अब आगे आज माता महागौरी का दिन है इने अन्न पूर्णा की तेवी भी कहा चाता है इनकी पूजा अर्चना करने से हमारे सारे दुखों और कष्टों का निवारन होता है और जीवन में सुक सम्रिथी बनी रहती है तो आज हम सब मिलकर मां को शीष नवाकन नमन करेंगे और इनसे आशरवात मांगेंगे कि सदा अपनी कृपा जुष्टी हम पर बनाये रखें तो बोलो माता महागौरी की जै हो पीवी पीवी ए माई लाला चूनरा बीचानी खरल छेहरा लागेला सुरूज समान ए माई लागेला सुरूज समान ए माई लाला चूनरा बीचानी खरल छेहरा लागेला सुरूज समान ए माई लागेला सुरूज समान ए माई लाला चूनरा बीचानी खरल छेहरा लागेला सुरूज समान ए माई लागेला सुरूज समान बोल महागौरी महिया की जै सब लोग आरती ले दिछे प्रिवेटी, कैसी आप, कितने दिन हो गए आपसे मिले हुए? आप तो बिलकुल अच्छे हैं, अब ही तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कि आप हमारे सामने यहां, यहां मुंबई में हैं, अब तो विश्वास हो गया ना, हो गया अब, देवी दीदी, यह सब हमारे दोस्त हैं, अब, नोस्ते, नवरात्री में हम सब मिलकर पूजा करते हैं, यह तोलिका, यह संथ, अभी मन्यू और यह शिर्वास है, अब ही का बात है गोरी, अरे हमको तो तुमने मिलाया है नहीं, देवी जी, हरे हमको किसे बोल सकती है, म इन्होंने हमारे हाथे बहुत सारे पकवडे खाये हैं, जुट कहें तो को, हाभी आप भी ना, बहुत सोना आपके बारे में गोरी से, यह हमारी देवी दीदी के साथ साथ हमारी गुरु दीदी भी है, बस ऐसा समशलो कि हमें संगीच सिखाने वाले बाबुची और हमारी पता है, जब हमारे बाबुची देवी दीदी को संगीच सिखाया करते थे ना, तब ही से हम बहुत प्रभावे थे, इन्हीं की तरह गाने की कोशिश करते थे, सुड़ लगाना, सब कुछ इनी की तरह, सही कहो तो, देवी दीदी हमारी संगीच सीखने की प्रेहना है, और और पूरे यूपी में जितने फैंस इनके है ना उतने फैंस एक बॉलिवुद सिंगर के भिनी होंगे अब बस पी करो गौरी अब इतनी तारीफ मत करो कि हमें समझ में आये कि हम किधर जाए क्या करें भाभी इसी बात पे देवी दीदी के पसंद का फलाहार बनाईए ना सिंगाडी की रोटी आलू की सबसी और राजगिरे का हलवा अरे गौरी बस बस आज तो सिर्फ हम तुम से मिलने चले आए जब गुरुजी ने बताया कि तुम यहाँ पे हो तो तुम से मिले बिनार रहा नहीं गया और जट पटा गई मैं अब बस पर साथ दे दो और हम चलते हैं क्यूंकि समय कम है हमारे पास रात में जगराता है ना और रही खाने की बात तो उसके लिए तो हम किसी दिर पूरसत से आएंगे और सिर्फ सिंहाडे की रोटी और राजगिरे के हलवे से काम नहीं चलेगा पूरे चपन भोग बनवाएंगे दीदी आपके साथ के लिए ना हम दिन में दो बार चपन भोग बना सकते हैं अच्छा पताईए जगराता कहाँ पर है अरे वो जो बीपी कॉलनी है ना उसी के कॉम्म्निट्री हॉल में अरे वो तो वो तो हमारे घर के बहुत पास है हम सब जरूर आएंगे आ नहीं होगा अगर नहीं आओगे तो मार निखाओगे हमसे अच्छा हम अब चलते हैं अरे इसे कैसे अब पहले परसाथ तो लेके जाहिए हाँ गौरी तुमना अपने हाथों से देवी जी का परसाथ दो यह लेचे अच्छा गौरी अब हम चलते हैं शाम में आएंगे तो बैटके खूब बाते करेंगे ठीक है देवी हम आपका इंतिजार करेंगी नास्टाइए गौरी आज प्रसाथ मैं दिस्टिब्यूट करूँ अलिका शिर्फ बातना खाने मत लग जाना वरना बाद में कहीगी की 135 ग्रांट वेट पढ़ गया चुप चाब प्रसाथ लो और अपने ही पुराने जोक्स मारना बंद करूँ आप सब ने देखा न हमारी दीदी को वो हम तब गौरी हम सब देवी दीदी की तारीफ सुन चुके हैं और उनसे मिल भी चुके हैं चलो अच्छा हुआ देवी दीदी आ गई और गौरी का ध्यान बढ़ गया कम से कम आप परीक्षान ही देनी पड़ेगी चलो अब पूजा हो गई मैं चलती हूँ अरे नहां जा र अच्छा अच्छा अभी मन्यों आपको कोई मीटिंग के लिए तो नहीं जाना है ना अरे मीटिंग होई तो का हुआ तुम्हें आएसे अकेला हमारा मतलब है कि हम सब को अकेला छोड़कर अभी भला कही से जा सकता है आए अभी हम ठीक कह रहे है ना जी भावी बिल्कुल आपने शबबाव गोरी क्या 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 तैयारी करनी है लिए और काले चने ना उबल गय है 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 अब रहे भावशी अरे तुम तो बहुत अच्छी लोग यह करारे हो कमली जूट कहें तो को अरे गिम के ना किवन नौ थोली फाफे बनाने हैं और नौ सेकंड की काम को नौ साल लगाएगा यह सिफ भाभी आपको शिफ की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है वो कर लेगा आप सबजी में छोका लगा दीचिये ना और हाँ पूरी के लिए तेल भी गरम करने रखतीचिये कई देड़ ना हो जाये हाँ काम तो हमें ही नहीं आता है ना और यह सिफ ना सदगुन संपन्न हो तो लिका आप चूडियों का सेट नो बहुत ध्यान से बनाना सब डबों में नौ चूडियां होनी चाहिए क्योंकि अगर नहीं हुई ना एक भी काम हुई तो बहुत गरबर हो जाएगी सेट तो पूरा नो चूडियों कही है लेकिन यह समझ में नहीं आ रहा है कि सब में एक जैसी चूडियां क्यों है वो इसलिए ता कि कान्याओं में लडाई ना हो कि एक के पस बहुत सुंदर से लिगी और दूसरे के बहुत काम वेरी स्मार्ट हाँ गुड थिंकिंग árárárा son तुमने अभी हाँ अठा के वीज़ में क्या रखा है कुछ भी तो नहीं अर्य subscribe मैंने अपनी आंखों से लेखा तुमने यह से कुछ उचा के रखा अपनी जेबब exposed सच्में कुछ नहीं रखा मैंने एक सिर में नहीं है मैंने डिका थरında मैंने कुछ नहीं चुपाया सच में यह कुछ नहीं है यहां दिखाओ यह दोनों भी ना भाभी का हुआ भाभी अगर चनो कुछ हौका लगा दिया न तो अमें बता दीजी हम पूरियां तल देते हाँ हाँ अरे उसब तो हो गया है हम कर लेंगे ना सब काम अभी मन्यू लोई तो बनाईए अरे बना रहा है ना काहे परिसान कर रही है उसको अभी हम इसलिए कह रहे है कि कई अंदर घीना चल जाए कुछ जलने वलने वाला नहीं है अगर अब कुछ चलेगा ना तो सिरफ सिप का दिल इसलिए अब इसलिए अब आप इसलिए इसलिए आप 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 कर कर चला किया कि यह सब काम चोड़ कर कैसे जाए उसे मनाने कि दिखा उजी यह दोनों भी ना हमेसा लड़ते रहते हैं हम अभी आए अरे का हुआ किया हुआ है तू शोर मचा के रखा है गोरी देखो ना यह कुछ बार है अपनी जेब में हम ना तुम दोनों के बीट संगी सुलानी कराने आए हम यह बताने आए है कि कंजक पूजन के लिए बच्चियां चाहिए जिनमें से एक बच्चा होगा और हमने कहा था उनसे कि तु आए काम करना रास्थे में जगर ले ना लेकिन अबजी ज्ल्दी जाओ हहां चलो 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 अबहे खो किस नों भी ना यह भगवान इसन दोटहों भी ना बाबी वह किचन में लेना घी खतिम हुगिया है हम जाकर ना सामने मले दुकान से þो मिनट मे ले आते हैं ह गी खतम हो गया? अरे, इसे किसे खतम हो गया? तुम चलो हमरे साथ, हम दिखाते हैं तुमको. गी का बहाना तुम नहीं चलनने वाला, और भावी से जूट पूलना इतना असान नहीं है. क्या करें? क्या करें? कैसे जायशिव को बनाने? गौरी, अरे, का सोच रही है? चलो घी दिखाते हैं तुमको. अब भावी, वो क्या है ना? जो फिचन में थोड़ा सा घी पड़ा है ना? वो घर का सामान बनाने की काम आ जाएगा. पूजा करने के लिए और हलवा बनाने के लिए हम शुद घी ले आते हैं. कमला, कहां से घी लाने वाली हो, हम सब समझे हैं कौरी. जाओ जाओ, ले आओगी. क्या हुआ है? यहां क्यों बैठे हो? सिर्फ बोलोगे कि तो छोड़ कर यहां केले क्यों बैठे हो? हाथो, मेरा कॉन खास बैठा है वहाँ. तेरा तो है ना वो खास दोस्त, अभी मन्नी हो. जा ना, उसके साथ गप्प उमार। जब गप्पे पूरी हो जा है तो पूरियाँ बनाना उसके साथ. जब पूरिया बनिया उसके साथ. उसके बाद हलूlica कोना उसके साथ. अच्छी से जला ना, बहुत अच्छी जलेगी मैं क्या कर रहा हूँ, कहा बेठा हूँ, इससे क्या फरक पड़ता है तुझे बता है हमें क्या लगता है, अभी मन्योनिर तुम्हारे दिमाग में थावा बोल दिया बस, चुप्रम, इसके आगे कुछ नहीं बोलो कि तुम्हें मौन रहने की परीक्षा देनी है भगवार ने हमें दो कान और एक मूँ इसी कारण दिया है, कि बोलने से ज़्यादा हम सुने और चपी हमारा मूँ खुले न, भूलकर भी हमारे मूँ से किसी की निंदा न हो, आज तुम्हारी यही परीक्षा है हम देखना चाहते हैं, कि तुम कितना बरदाश्ट कर पाते हैं, इसलिए जो कुछ भी हो जाए आज तुम पूरा दिन मौनवरत रखोगे, और एक भी शब नहीं बोलोगे, बन्ना परीक्षा में तो फेल हो गई, साथ ही साथ हम भी तुमसे नाराज हो जाएंगे ऐसा है, I am sorry मैं कोई परिक्षा वरिक्षा नहीं देने वाला, और भगवान ने कान, हाथ, मूह, कितने और क्यों दिये हैं, इसमें मुझे कोई इंट्रेस्ट नहीं है ठीक है, हम ही बागल है, जो हर बार तुम पर भरोसा करते हैं, नहीं रखना है मॉन्वरत, मत रखो, लेकिन याद रखना, आज के बाद हमसे कभी बात मत करना इश्क ही रभ है, इश्क ही पूजा, इश्क सनम का ना छोड़ो हमारा, शिर्स छोड़ो हमारा हा, तेरे इश्क में हो, तेरे इश्क में, ये कैसा प्यार है, चड़ाये हुमार है, लाखों में नींद है ना, दिल को करार है तेरे इश्क में, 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 तेरे इश्क अब और इसि में से दोट चमच घी निकालके कर लेती इस्तिमाल हल्वे के रिए लेकिन कहे बनाती और कहा निकालती है इसमें से घी निकालती तो कर से मिट पाती ऐस जी जोरी सिप से भाभी कहां खड़ेओं के कोस रही हैं हमें ये देख लीजिए ले आए हैं हम घी तो वही घी लपेट के ना जल मरो बन जाओ जरी मरी गौरी माता गौरी गी तेल के बाहने बाहर जाने की का जरुवत थी जूट कहें तो को अरे तुम कोई छोटी बच्ची नहीं हो कि हम ना तुमना हाथ पकड़के ना घर में बिठा देंगे जम मन करें ना तो चली जाये करो मूठा के बाहर का है जूट का नकाप पहन कर घूम रही हो आप कि मुझे यह सब अच्छा नहीं लगता है और अगर जूट का नकाप ही पहनना होता तो आपको बिना बताए भी जा सकते थे लेकिन आज भी हमें बढ़ों का आतर करना और अपनी मर्याता में रहना आता है यह भगवान कितना समय हो गये दोनों को गये हुए अब तक बच्चो को नहीं लाए जरू ना बीच रास्ते में खड़े उकर जगड़ने लगए होंगे आने तो तो नो पैट के क्लास लगाएंगे अरे गौरी शान्त हो जाओ आते ही होंगे वह भी हो यहलोब्सके ज लोग तक नाम दीया और सैतान हाजी आज़ाओ सब्लुग अज़ाओ सब्लुग अज़ाओ सुग अज़ाओ अज़ाओ हुआ यह तो वही आंकल है जो डान्स कॉम्टिशन में जीते थे और यह वाल अंकल तो हार गये थे नहीं बेटा एसा नहीं बोलते खले ही वो अंकल हार गये थे वो भी बहुत अच्छा डान्स करते हैं करते होंगे पर वो वाले अंकल की साथ अब जाद अच्छी लगती हो और यह वाले अंकल का नाम अभी अंकल है ना? बिल्कल सही कहा तुमने बिटिया करी को देखा यह बक्चे सच कहल रहा है, माता के रूप में जो है भापी बात तो आपके बिल्कुल ठीक है बश्चे जो बोलते हैं सही बोलते हैं आप एक बात पर गौर करिये ना, आपके लिए तो हम भी बच्चे हैं, तो आपके से हम जो कुछ भी कहेंगे ना, आप उसे भी माल लीचीएगा. काश मुझे भी ऐसा ट्रीटमेंट मिलता. अरे, तुम्री खातिदारी ना, तो इस सबसे बढ़कर होगी, तुम्रे साधी में. बताओ, संथ, कब कर रहे हो साधी? भावी, पूस तो ऐसे रही है, जैसे संथ की शाधी से सबसे आधा फायदा इनी को उने वाला है. कमला भावी, मैं तो त्यार हूँ शाधी के लिए, पर अकेले कैसे करूँ? कोई तो हो. अब पताओगे कि तुम सुबह से क्या चुपा रहे थे? अरे, वाँ, तुम्हें शर्माना भी आता है. अरे, लिफाफे, शिफ, जरा सुनना तो, आराम से, वो लिफाफे तो दो जरा, कहां रखें? कहां? अरे, बाबा, कहां? अरे, शिफ, मुझ में घी भर दिया का, गौरी ने? बोलते काया नहीं हो कुछ? अरे, बोलो ना, कहां? टेवल के अंदर? क्या? मेरे कमरे में? कार के अंदर है? डिक्की के अंदर? कार की डिक्की? कार के डिक्की में क्यों रखूँगा यार? के बागल हो गई यह किया तुलिका? अरे, यार मेही तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, यह क्या मोड रहा है, क्या इशारे कर रहा है, इसको समझ में आ रहा है, वो समझ लो. वैसे, फालतुके का मिंस पास करता रहता है, और आज ही का दिन मिला था अपनी दुद्सुपान को रैस देने के, हा? तुलिका, तुम मेरे ने दो मैं समझाता हूँ, सुन. तुम समझाओगे, जैसे पहले म्यूट और डेफ की निउस में काम करते थे. अब मुझी के घूर रहे हो, उसे देखो और समझो उसके इसारे. शिव, तुमने कहां रखा है? कीचेन में रखा है? किसी डब्बे में रखा है? क्या मुझी बता है, तुमने घदय के निचे, कुर्सी के निचे, कैफे में कहां पर रखा है? कुछ तो बोल यार. शिव, अरे छोड़ तो ना गौरी का हाथ? मुझी तरह तुमने हाथ में भी गोंद लग गया क्या? छोड़ो हाथ! तो हमको किसी का कुछ समझ में नहीं आता है. कोई है कि बच्चो की तरह जगडा करता है? कोई है जो पाने मारता है? और एक यह है, जो मुपी ताला मारके बैठा. सबसे समझदार तो हमारा अभी ही है. नहीं पड़ता है इन सब फालतू के पचड़ों में. यह कमला भावी तो फेदा है अभी मन्यू बर. मेरा बस चले तो इनका टेवास करा के अभी मन्यू के साथ बांतो. मेरी सिन्दगी की परिशानियां तो कतम हो जाएंगी. अरे घूर का रहे हो? बोलो न, का बळना चाहते हो? सेप, बोलोगे यह हम बुलवाएं? अरे बोलोगे यह और चुटकी मढ़ो रहे? पीछे का यह हट रहे हो? बोलो न, का बना चाहते हो? जूट कहें तुको, बस तुम्री मध्धूर पानी से ना हम दो सब सुनना चाहते हैं. केवल दो शब्दों की क्या बात है. पर जो अगर बोल दिये ना, तो पैट जाओगी मेरची के खेत में. पर मौनवरत के चलते चुब हो. कैसी लग रही हो? बिल्कुल दुर्गा माता का रूप. अच्छा, यह बताओ, गुड या बैट. दुलेका, भाभी ने तुम्हें मा जितना सुन्दर बोला है, तो इसमें बैट क्या हो सकता है? राइट, राइट. क्या है ना, कि मैंने आज तक दुर्गा मा को असली में नहीं देखा है? तो इसलिए, सॉरी दुर्गा मा, बहनी सॉरी. वैसे गौरी, दुर्गा मा तो हमेशा लाल रंकी साडी पहनती है, तो तुमने सफेद क्यों पहनी है? दुलिका, नौ दुर्गा के आठवे दिन, यानि आज अश्टमी के दिन हमें सफेद्या हरा पहनना चाहिए, मा के आतर में. ओ, तो दो मिनिट रुको, मैंना हरे रंकी साडी पहन के आती हूँ. अरे, नहीं, नहीं, कोई बात नहीं. मा किसी रंग में भेदभाव नहीं करते हैं, जस्मन में सध्धा होनी चाहिए. जूट कहें तो कऊ, ना जाने न, कहा होगा आज की नसल का? बाबी, आप गबराएए मन, जो होगा न, अच्छा ही होगा. अच्छा तो लेका, तुम संध को पूंगर के पूछो न, वो कहा पौँचा? हाँ. हलो, संध, कहा पाँचे हो तुम? हाँ हाँ, हम लोग रेडी हो गए, बस निकलने वाले हैं. अच्छा, कहा हो? गौरी पूछ रहे हैं. गौरी से कहतो कि हम लोग रास्ते में हैं, तुम लोग चलो हम लोग वही मिलते हैं. ओकी, बाई. इससे कुछ भी पूछो उल्टा ही जवाब देता है. अच्छा, गौरी, मैं ठीक तो लग रही हूँ न, अच्छी लग रही हूँ न? हाँ, बाबा, कितनी बार सुनेगी? तुम लोग का सजना धजना हो गया होगा, तो चले? हाँ, चलो, चलो. पंडची, प्रनाम. पंड़नाम, बीटिया, पंड़नाम. पंडची, आर्ती की तयारी होगी है या हम कुछ मदद करते? नहीं, बीटिया, सब कुछ हो गया है, बस महमान का इंतजार है, देवी जी का, बहुत इख्याती प्राप्त गाई का है, तुमने तो जरूर भजन सुना होगा उनका, बस वो आ जाया है, उसके बात आर्ती शुरू कर देंगे. जी, पंडिची, हमने उनका भजन सुना भी है, और हमने संगीत की शिक्षा भी उनी से ली है, पिरसापुर से हम उनके बहुत बड़े फैन है, वो हमारी दीदी है. ये तो बहुत ही खुशी की बात है, बिटिया. फिर तो आज गुरू और शिष्चे के साथ बैठकर भजन सुनने का मौका मिलेगा. बिटिया, बुरा ना मानो, तो एक बात कहूँ, देवी जी से एक बार फोन पर पूछ लो, कब तक बदार सकती है? जी, पंडिची. कर देवी, देवी! और कैसी हो, गौरी? कब आये? हम बस अभी आये, हम आपको फोनी करने वाले थे, पर देखा, आपकी गारी आकर रूगी. माफ करना, गौरी, हमें थोड़ा समय लग गया, उमीद है जादा देर ने हुई हुई हमें. नहीं दीदी, जैसी बाते कर रहे हैं आप, हम सब तो इस सब ही से आपका भजन सुनने का इंतजार कर रहे हैं और आज हम जो कुछ भी थोड़ा बहुत काप आते हैं ने, सिर्फ आपकी सोहबत और शिक्षा की वज़े से वड़ना हमें याद है, जब हम बाबुजी से कहते थे ना, और उनकी पास वक्त नहीं रहता था तो वो हमेशा कहते थे, कि देवी दीदी है ना तुम्हें सिखाने के लिए, वो हमसे अच्छा सिखाएंगी और आपने सिखाया भी अरे नहीं गौरी, तुम हमारे गुरुजी की बेटी हो, और तुम्हें हुनर तु बच्पन से ही था मैंने तु बस तुम्हें सुर और ताल की सजावट सिखाई है दीदी, ये तो आपका बड़पन है, जो आप हमारा उच्छाव बढ़ा ली हमें, हमें क्या हम सब को, हम सब को इंतिजार है कि कब हम आपके आवाज से भजन सुन पाएंगे तो क्या हमें नहीं है, आज हम दोनों इक अच्छे गाएंगे चलो मैम, आटाग्राफ प्लीज जरूर, जरूर थैंक यू मैम मैम, एक फोटो ले सकती हो जरूर नवस्टे, नवस्टे, नवस्टे नवस्टे चेचेवर आपन जाएगा नीज का, कौरी को इंप्रेस करने के लिए स्वीपर तक बन जाए गई तुम सब जगराते में आ गए और तुम लोगोंने एक बार कॉल करके मुझे इंफॉर्म करना भी ठीक नहीं समझाना तुम सबकी तो बाद में खबर लेती हूँ मैं शिव तुमको क्या हुआ है चुपचाप क्यों खड़ियो ऐसे कुछ बोल क्यों नहीं रहो शिव मुह में छाले हो गया क्या बोलो ना शिव मुझसे फिर से कोई गलती हुई है क्या नाराज हो मुझसे अब क्या किया है मैंने शिव अरे तुम इशारों में क्यों बात करें, बोला ना जो साफ साफ बोलना है, पागल होगे हो क्या चुप रहो, मुफल आके कड़े रहो, मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी है कौरी को भी आजी के दिन मुझसे मौनवरत रखवाना था आरती के बात जा जाके सब के पास परसनली समझाना पड़ेगा क्या मुसीबा तयार, प्लीज कोड़, और कोई मिसंडरस्टेंडिंग मत करने देना वरना मैं पागल हो जाऊँगा, आप मैं आपको जस्टिफाई करते-करते डेवी जी, आरती के तैयारी शुरू करें? जी जरूर लुकोपाा, जी जोन चलरानी, नुझी नव रात्री के जोत ज्यागाए, मन आउकन्सक रूप में आई, कर प्यारी नाद blender दे भ्यानी, आप घए 10% कि घन घन विंध्या चलरानी महारानी है वरदानी कि घन घन विंध्या चलरानी महारानी है वरदानी कि घन घन विंध्या चलरानी महारानी है वरदानी कि घन घन विंध्या चलरानी बोलिये दुर्गा मया कीजे विंद्वासनी देवी की जे अब तोस्ती ओर गुवार हलो, हाँ सुन भाई केवल 5-10 मेंट रहे है हाँ जो गोला है वो सारी चीजे जगा पर लेयाना टाइम से लेयाना ठीक है और हाँ कान खोल के सुनलो जरा सी भी देरी हुई ना तो लगे गाँ कान के नीचे और हाँ वो छोटा डिबबा मेरे इशारे पर तुरंत आना चाहिए एक सेकेंड भी लेट नहीं होना चाहिए अरे हाँ हाँ भाई पैसे मिल जाएंगे यार फोन रखो जो बोला हो करो वरना भूल जा पैसे वैसे हाँ सच में दीदी आपके आवाज में चातू है बहुत संदर गाया आपने आप चानती है हम कितना भी कोशिश कर ले ना कि आपके जैसा गाया आपके जैसा सोड लगाया हम खरी दी पाते नहीं गौरे मेरी तरह गाने के कोशिस मत करो तुम्हारा अपना अंदाज है एक अलग धंग है सुर और ताल के साथ खेलने का और सबसे जरूरी चीज़ जो है वो ये है कि तुम दिल से गाती हो अगर हमारी तरह गाने के कोशिस करोगी तो अपनी मौलिक तक हो दोगी सही का आपने दीदी, लेकिन जो पात आपके गाने में, वो कहीं नहीं, और आज तो आपके सुझाव सुनकर हमें यकीन हो गया, मा केवल आपके गले में नहीं, आपकी अंतर आत्मा में बसी है, अरी ये तुम्हारा बड़पन है गौरी, दीदी दीदी प्लीज, अपने वो, शेफ क्यों लाए हो हमें यहाँ, अरे बापा, बोलो, अरे यार, मेरा मोनरत खतम हुआ की नहीं, हाँ बापा, खतम हुआ, अब छोड़ो हमें जाने तो, अरे यार, ये बता, कि आज के टेस्ट में में पास हुआ या फेल, तुम्हें टेस्ट में पास, गुड़, और ओवराल एक्जाम में, शेफ, हमने तुम्हें मौनरत इसलिए रखवा आए था, कि तुम कम बोलना सीखो, गौरी यार, चुप चाप रहे, और मेरे सवाल का चवाब दे, मैं पास हुआ या फेल, मैंने सुबे से एक शब नहीं बोला, यार, ये इशारों में बात करकर के प तुम करेना, हुइप से, और यार ये जो ये अवडियर सेफेंस फाले गेमज कब खत्म होंगे है, यार, पता ने पास हुआ या फेल, अगर फेल तो मेरे सर पै चड़के गौरी तांड़ा ओ। कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं.. याँ, नहीं, यार.. कहां रहें यह संथ्कावापच्छा, सुपह से मजाग्र लगा है? यह पाड़तों ना, जरूर में बताऊंगे, ईसको... कहां रहें गत्वत्तेत्वू, कितना मिस्कारे थी तुम्हें आर्थीमें? कोई ठिकान ही नहीं तुम्हारा? कभी इडर कभी उथर नहीं कि जुलिज़ भे पढ़े वे पड़ें वो तुम सुबह से तुलिखा, मैं तो बस क्या मैं तो बस ! मुझे तुम से कोई बात नही करनी है ज yönओ, मही जयो जयो पर तुम थे मैं वही हूँ जहां मैं था, और आगे भी वहीं रहूँगए, जहां मैं आज हूँ. प्लीज. मुझसे ये शायरी वायरी करने की कोशिश मत करो. तो लिगा, मेरे कहने का मतलब था कि मैं वहीं हूँ, जहां मैं था तुम्हारे दिल में. क्योंकि आज का दिन बहुत खास देन. बनो मत, अकर इतना खास होता ना, तो तुम मुझे बताने में इतने नाटक नहीं करते ठीक है, बता दूगा, पर जागन खातम होने के बाद और बादा करो, कि तुम आज का दिन, कभी नहीं बूलूगे अब बूलो, क्या बोल नहीं थी कुष्णी बॉलना है मुझे, जब मैं पूछ रही थी, तब तुम मेरा मजाक ओडा थे ना, शिव? तब तुम्हारा मन नहीं था ना, अब मेरा मन नहीं है तुमसे बात करने का अब मेनका, तुम तो बुरा मन गई, मैं तो बस ऐसे ही सच्ची, मैं तुम्हारा मजाक नहीं उडा रहा था, यार, मुझे तो मजाक ओडाना आता ही नहीं है शिव, प्लीज रहने दो, मुझे कोई एक्स्प्रिंडेशन नहीं चाहिए तुमसे तुम लोग तुम मुझे अपने गॡूप का समझते ही नहीं हो ना? अगर समझते होते तो मुझे अपने साथ लेके आते रहा है मेनका क्या हुआ? तुम शिव पर गुसा कर रही हो हाँ, देखो ना, पतानी क्या हुआ इसे सुभा से? किसी से पात ही नहीं कर रहा? खेर, जानेत, शायद मूठ ठीक नहीं होगा. तो माँ मेरे साथ, हम तुम्हें देवीजी से मिलाएं. मुझे किसी से नहीं मिलना है. क्यो? क्या हुआ? क्या हुआ? गोरी है, तुम पोच रहे हो, क्या हुआ? तुम लोग ने जगराते में आने का प्लान बना ली और मुझे बताया तक नहीं. माफ कर तो, दीस. आच्चली पता है, कि सारी गलती ना शिफ की है. मेरी कैसे? और नहीं तो क्या? सुबा से तुमसे कितनी बारे पूछ चुके हैं? कि मेंका से बात हुई कि नहीं उसे कॉल किया, कि नहीं उसे जगा बताई कि नहीं उसे समय बताया कि नहीं और तुमोंकी? तुम तो सुबा से मौनी तौबा बने हुए थे ना? अच्छा. तो यह सब तुमारा की आधरा है, शिफ. अब तुम देखो मैं तुमारा क्या कर दूँ, तुम्हारी तो खेर नहीं है, शिफ. अच्छा, ठीके, ठीके, शिफ से तुम बात में लड़ लेना. आओ, पहले हम तुम्हें देवी दी से मिलवा देते हैं. चलो, अब शिफ. आओ, तुम भी आओ. या फिर अभी भी मौनवरत चल रहा है. शार, कमाल की चीज़ बनाई है, कुदरत नहीं, ये लड़किया है. चाहे हेड हो या टेल, इनसे जीतना इंपॉसिबल है, पॉस. प्रशंसा के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद. दीदी. दीदी, मैं इनका. नबस्ते. अच्छा, तुम वही हो ना, जिसने शीव के साथ डांस कॉम्टिशन ने भाग लिया था? हाँ, दीदी, हम दोनों वही है. अच्छा. देवी जी, अब तो बहुत देर हो गई है, कोई भजन सुना दीजिए ना? प्लीज, सुनाईए ना. ठीक है, मैं भजन तो सुनाऊंगी, लेकिन उसके ले एक शर्थ है. कौन सी शर्थ? शर्थ ये है कि शीव गौरी और सब को हमारी भजन पे निर्थ करना होगा. बोलो मन्जूर है? मन्जूर है. प्लीज, प्लीज, ना. निम्यां के डाढ़ी मैया लावैले हिलोरा वाके जुले जुले ना कि मैया मोरी का वैले गिती आके जुले जुले ना कि मैया मोरी का वैले गिती आके जुले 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 ना जुलता जुलाता मया के लागाले पियासिया के चले भैले ना जुलता जुलाता मया के लागाले पियासिया के चले भैले ना हुमा लाहोर या आवासावा के चले भैले ना निम्या के डाढ़ी मया लावैले हिलो रा वाके चुले जुले ना निम्या के डाढ़ी मया लावैले हिलो रा वाके चुले जुले ना की मया मोरी, की मया मोरी, की मया मोरी गा वैले गीती आके चुले जुले ना की मया मोरी गा वैले गीती आके चुले जुले ना बाद मिन भी के खुब लुए के रहा है बेरी गुड, जब मैं इशारों करूंगा ना तब आना, ठीक है? ओके, बाई जुले, जुले, जुले ना निम्मी आके डाढ़ी मैया लावैले हे लोरावा के जुले, जुले ना की मैया मोरी, की मैया मोरी की मैया मोरी का वैले गेते आके जुले, जुले ना की मैया मोरी का वैले गेते आके जुले, जुले ना सुनिये, सुनिये, क्या आप सब हमारी प्रियर गाईकर देवी दीदी के बार में कुछ जानना चाहेंगे? हम इनकी स्वागत में दो शब्त कहना चाहते हैं, देवी दीदी से हमारी मुलाकात तब हुई थी, जब हमने साथ सुरों में पहला सुर सीखा था, और आज हम जितना भी गा सकते हैं, तो वो सब इनकी प्रेना की वज़े से, इनकी दी हुई शिक्षा संसकार बनकर हमारे मन मे से बसी है, हम हर दिन यहीं उम्मीद करते हैं, यह अगर देवी दीदी के व्यक्तित वर जैसा दस प्रतीशत भी हम बन पाए ना, तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा कोई चला जाता है, विदा लेकर, कोई रह जाता है दिल में तस्वीर बना कर, पर तुम्हें कैसे विदा कर देते हैं, क्योंकि विदा तो पराईयों को किया जाता है, आपनों को ने, तोलिका, मैं आज सब के सामने, तुम्हें अपने दिल की बात कहना चाहता हूँ, जब स मैं तुम्हें देखा, जब से तुम्हारी शरारतों में शामिल हो, तब से बस तुम मेरी ख्यालों में रहती हो मैं तुमसे बेहाथ प्यार करता हूँ और मैं भी तुमसे मैं भी, बहुत प्यार करती हूँ संतु तो क्या करोगी पूरी जिंदगी भर मुझसे प्यार? करोगी मुझसे शादी, बनोगी मेरी दुलाण? येस करी करी जिले भी जिले टोश्म तुम्यू करी जिले उत्हला करती हूँ तो यह चापा रहे दियना तमसु बाजे? और वा को लेसी लिए था Thank you Congratulations Thank you Congrats Thank you Congratulations Thank you Thank you Thank you तुम कही तास्क में फेल हुए लेकिन कोशिश तुमने सब में पूरी की फिर चाहे वो हमारा मन रखनी के लिए हो या मान तुम परीक्षा में पास हुए या फेल यह हम नहीं जानते लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि हमारा भरोसा और विष्वास चीतने में तुम अवल नमबर से पास हुए हो और आमें विषवास हो गया है यहां के चलकर चाहे, बड़ी से बड़ी कठेनाय क्यों ना, बड़ी से बड़ी मुसीबद क्यों ना, तुम कभी पीछे नहीं हाटों के. अच्छा, गौरी, अब हमें इजाज़त दो, अब हम चलते हैं. अच्छा, मुम्माई में किसी भी चीज़ की जरुवत हो, तु बेजिज़क फोन करना, जो मुझसे बन पड़ेगा, मैं जरूर करूंगे. तु लिखा कि तरह तुम भी अपना संत ढूण लो? अच्छा, अब हमें इजाज़त दो. आई, हम छोड़ते हैं. अच्छा, बस तुम न, ऐसे ही दूर खड़े होके न, तम हासा देखते रहो, जएसे संत न, किया है न, प्यार का हिजार, वैसे ही सिप भी एक तिन अपने प्यार का हिजार कर देगा. देखो, अभी, जहाँ सीप खड़ाया, वहाँ तुम यह खड़ा होना चाहिए था, जोट कहें तो काओ, पर तुम जैसे नहीं पिड़ी को समझाना ही गुना है. अरे भाबी, क्या कह रही है, पूजा की जगह है, मैं यह आपर कोचीफ हरकत नहीं करना चाहता, अच्छा नहीं लगता भाबी, क्या जबर्दस्ति उसके साथ जाकर डांस करता है, यह भगवान, अब हम कही से संचाये तुमको, पिनना, मस्कोरी को खूरना, और ख्याली प अपोस्ति और गॉा